Bijnor में चार दिन में लगातार अलग अलग हुई महिला सहित तीन हत्याओं से दहशत का माहौल पैदा हो गया है, जिसमें दो हत्याएं अवैध संबंधों को लेकर हुई हैं। एक में बहू ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर ससुर की हत्या करवा दी, वहीं दूसरे में दो नाबालिगों ने अपनी भाभी के कथित प्रेमी को ईंट से कुचलकर मार डाला, जबकि एक महिला नजमा की हत्या के कारणों का अभी तक पता नहीं लगा है। नजमा की लाश नेशनल हाईवे चौहत्तर पर सड़क किनारे मिली थी। उसकी नाक और कान से खून बह रहा था, जबकि एक महिला नजमा की हत्या के कारणों का अभी तक पता नहीं लगा है। नजमा की लाश नेशनल हाईवे चौहत्तर पर सड़क किनारे मिली थी। उसके नाक और कान से खून बह रहा था कि ये सभी हत्याएं अलग अलग स्थानों पर हुई हैं, लेकिन चार दिनों में हुई तीन हत्याओं ने कई सवाल पैदा कर दिए हैं। दो हत्या को खुलासा हो गया है, लेकिन नजमा के कातिल आज भी पुलिस की पहुंच से दूर है। गौरतलब है कि जिले में पिछले चार दिन यानी कि तेईस जनवरी से लेकर छब्बीस जनवरी तक तीन लोगों की हत्या हुई है। तेईस जनवरी को Seohara के गांव हम्मा नगली निवासी संतराम की रात को उसकी विधवा बहू ने प्रेमी जीतू ने अपने दोस्त गौरव के साथ मिलकर गला घोट दिया था। संतराम की लाश घर के अंदर पड़ी मिली थी, जिसको पहले पुलिस ने ठंड के कारण हुई मौत होना बताया था, लेकिन पोस्टमार्टम ने सवाल खड़े कर दिए हैं, जिसके बाद जांच की गई तो पता चला तो बहू ने प्रेमी संग मिलकर ससुर की हत्या करवा दी थी। पुलिस ने बहू, उसके प्रेमी और एक साथी को अरेस्ट कर जेल भेज दिया है। दूसरी हत्या 26 जनवरी को Haldaur के मोहल्ला भूड़ निवासी पंकज की हुई है। उसे ईंट से कूच कर मारा गया था। धारदार कांच से गला भी रेता गया था। पंकज की लाश ट्यूबवेल में मिली थी। पास एक स्कूटी भी बरामद हुई थी। पुलिस ने मामले की जांच करते हुए दो नाबालिग आरोपियों को पकड़ा है, जो मृतक के मोहल्ले के ही रहने वाले हैं। दोनों ने पूछताछ में बताया कि उसे शक था कि पंकज के उसकी भाभी से नाजायज संबंध हैं। इसी के चलते उन्होंने 26 जनवरी को पंकज को शराब पीने के बहाने घर से बुलाया और फिर ईंट से कुचलकर उसकी हत्या कर दी। वहीं तीसरी हत्या 25 जनवरी को नजमा की हुई थी। वह कुछ दिन पहले अपने मायके Mandawli के गांव दहिरपुर गई हुई थी और 24 जनवरी के शाम को वह अपने ससुराल वापस आने के लिए Mandawli से बस में सवार हुई थी। 25 जनवरी की सवेरे तक वह अपने घर नहीं पहुंची। परिजनों ने काफी तलाश करने के बाद पुलिस को सूचना दी। अगले दिन सवेरे 25 जनवरी को नेशनल हाईवे चौहत्तर पर कोतवाली देहात के पास उसकी सड़क किनारे लाश पड़ी मिली। नजमा के कान और मुंह से खून निकल रहा था और उसके कानों के कुंडल भी गायब थे, जबकि उसका बैग भी हत्या से कुछ दूर पड़ा मिला था। पुलिस ने मृतक नजमा के पति अनवर की तहरीर पर हत्या का मुकदमा दर्ज कर लिया है, लेकिन आज चार दिन बीत जाने के बाद भी पुलिस अभी तक कातिल को नहीं खोज पाई है। बिजनौर एक्सप्रेस के साथ विकास आर्य की रिपोर्ट।
से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।